स्वागत है आप सभी का EXAM WARRIOR के यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि आप सभी को पता ही होगा, computer के Most Important 500 plus MCQs की सीरीज़ हमने शुरू की है। ये उसका चौथा पार्ट है। जिन्होंने प्रीवियस तीन पार्ट नहीं देखे हैं एक बार उन्हें ज़रूर देख लो, कहीं ना कहीं वो हेल्पफुल रहेंगे HP JOA IT post code 965 के लिए। बाकी आज का पहला क्वेश्चन है, blank is a printer language that use English phrases and programmatic construction to describe the appearance of printed pages of the print printer. तो इसमें जो सही आंसर आएगा वो आएगा पोस्टस्क्रिप्ट प्रिंटर, इसके लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, blank is a device which recognise physical और बिहेवियरल ट्रेट्स ऑफ द इंडिविजुअल। तो इसे कहते हैं बायोमेट्रिक्स, बायोमेट्रिक्स सेंसर। जब भी आपको यहाँ पर फिजिकल वर्ड इसमें नजर आए, जैसे कि a device which recognise physical और बिहेवियरल ट्रेट्स, तो इसमें आपने बायोमेट्रिक्स को ही टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, printer resolution is a numerical measure of print quality that is measured in. तो प्रिंटर की जो क्वालिटी होती है वो किसमें मेजर की जाती है, आप सभी को पता होगा, ये की जाती है डॉट पर इंच में मेजर की जाती है। बाकी प्रिंटर की स्पीड पेज पर मिनट में काउंट की जाती है। The toner और link ink in a laser printer is, जो टोनर और इंक यहाँ पर यूज की जाती है वो कैसी रहती है, वो ड्राई रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, a thermal transfer printer is a blank printer that use heat to register an impression on paper. तो उसे कहा जाता है ये नॉन इम्पैक्ट होता है। अब आपसे ये भी पूछ लिया जा सकता है कि कौन सा ऐसा प्रिंटर है जिसमें इंक का यूज़ नहीं किया जाता, क्योंकि उसमें पेपर में ही इंक होती है। जैसे फॉर एग्जांपल जो एटीएम की जो स्लिप मिलती है उसमें कोई इंक नहीं होती, उसमें पेपर में ही इंक होती है। जब हीट पड़ती है तो वो खुद से वहाँ पर शब्द को छाप लेता है उस पर। तो क्वेश्चन कई बार इस प्रकार से भी पूछा जाता है। तो थर्मल प्रिंटर उसका आंसर आएगा। तो थर्मल प्रिंटर फिलहाल यहाँ पर पूछा गया था किस टाइप का प्रिंटर है, तो ये एक नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करते हैं, thermal transfer printer can be divided into blank types. तो कितने टाइप के ये होते हैं, तो ये होते हैं टू टाइप्स के, डायरेक्ट थर्मल प्रिंटर और thermal wax transfer printer. Next question की बात करते हैं, direct thermal printer does not use. तो वो रिबन का यूज़ नहीं करते, ये मैं आपको बता चुका हूँ। ये क्या करते हैं कि हीट का यूज़ करते हैं, जिससे कि जो पेज होते हैं वो थोड़े से अलग प्रकार के होते हैं, उन्हीं में वो इंक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, Which of the following type of printer use a thermal transfer ribbon that contain wax based ink? तो उसे कहा जाता है thermal wax transfer. Next question की हम यहाँ पर बात करते हैं, blank is device that perform a variety of function that would otherwise be carried out by separate peripheral devices. उसे कहा जाता है मल्टी फंक्शन पेरिफेरल।
ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इंपैक्ट प्रिंटर इज. तो इनमें से इंपैक्ट प्रिंटर कौन सा है? डॉट मैट्रिक्स भी है, लाइन भी है, डेजी व्हील भी है। अब देखो इनमें भी आपको कुछ एक डिफरेंस पता होना चाहिए। ये क्या है? ये है करेक्टर प्रिंटर। इनमें करेक्टर एक बारी में प्रिंट होता है। लाइन प्रिंटर क्या है? जिसमें एक बारी में एक लाइन प्रिंट होती है। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करेंगे, the term blank refers to data storage system that make it possible for computer और electronic device to store and relative data. Storage technology, ये आपको पता ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, blank is a time from the start of one storage device access to the time when the next access can be started. उसे क्या कहा जाता है? एक्सेस टाइम उसे कहा जाता है। और एक्सेस टाइम किसको कहा जाता है? एक्सेस टाइम होता है लेटेंसी प्लस सीक टाइम, वो क्या होता है? Access time. नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, the memory unit that communicate directly with CPU is called. जो डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकती है तो उसे कहा जाता है प्राइमरी या मेन मेमोरी। इसमें भी आपका मेमोरी कितने प्रकार की होती है computer की? ये बहुत प्रकार की होती है, जैसे कि रजिस्टर मेमोरी हो गया, कैशे मेमोरी हो गया, इस प्रकार से बहुत सी मेमोरी हर वीडियो में आपको बताता हूँ। फास्टेस्ट होती है कैशे, माफ़ कीजिएगा रजिस्टर, और जो जितनी फास्ट होती है उसकी स्टोरेज कैपेसिटी उतनी ही कम होती है। जैसे कि रजिस्टर बहुत ही फास्ट मेमोरी होती है, लेकिन इसकी स्टोरेज कैपेसिटी केबी में रहती है। उसके बाद नंबर आता है कैशे मेमोरी का, जिसकी स्टोरेज कैपेसिटी एमबी में रहती है, फिर रैम, रोम, इस प्रकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is our hard disk performance parameter, उसे क्या कहा जाता है? तो ये सभी यहाँ पर आएगा, all of the above. Next question के हम यहाँ पर बात करते हैं, a disk content that is recorded at the time of manufacture and that can't be change और इरेज्ड बाय द यूजर, उसे कहा जाता है रीड ओनली। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, which of the following memory use a MOS capacitor as its memory cell, तो उसमें आएगा यहाँ पर ऑप्शन डी, यहाँ पर सही आंसर आएगा। एस रैम में जो यूज होता है वो फ्लिप फ्लॉप होता है, डी रैम में कैपेसिटर और ट्रांजिस्टर यूज होते हैं। ये चीज़ आपको पता होगी। डी रैम बार बार रिफ्रेश करनी पड़ती है, जबकि स्टैटिक रैम को बार बार रिफ्रेश करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं, a nibble is equal to, nibble किसके बराबर होता है? निब्बल होता है फोर बिट्स के बराबर। सबसे पहले छोटा क्या होता है? वन बिट होता है, जिसमें कि जीरो और वन बाइनरी नंबर आते हैं। फिर आता है आपका निब्बल, फिर आपका एक बाइट आता है, फिर के बी, एम बी, इस प्रकार से टी बी, पी बी। ये आपको हायरार्की की पता होनी ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, a byte can represent any number between zero and two five five. Byte यहाँ पर पूछा गया है, तो देखिए बाइट, अभी इसमें एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, कई बार पूछ लिया जाता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल वन बी या फिर वन बी, इसका क्या मतलब है? अब इसका जो स्मॉल में लिखा गया होता है उसका मतलब होता है बिट, और जो कैपिटल में लिखा गया होता है उसका मतलब होता है बाइट। कई बार ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, which of the following memory chip is faster, D RAM या स्टैटिक रैम? तो स्टैटिक रैम ज़्यादा फास्ट होगी क्योंकि उसमें फ्लिप फ्लॉप का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, the term gigabyte is equal to, gigabyte होती है जो कि जीबी कही जाती है, एक हज़ार चौबीस एम बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, blank data area shared by hardware devices और program processor that operate at different speed और with different sets of priorities, उसे कहा जाता है बफर। बफर यहाँ पर इसका सही आंसर आएगा। अब यहाँ पर देखिए एक कॉन्सेप्ट दिया गया है वर्चुअल मेमोरी, वो क्या होती है? वर्चुअल मेमोरी या फिर वर्चुअल रैम का कॉन्सेप्ट आपको बता दें। जैसे कि आपकी हार्ड डिस्क है, मान लो ये आपकी चार टीबी की हार्ड डिस्क है, लेकिन इसमें कुछ एक स्पेस ऐसा होगा जिसका यूज़ आप नहीं कर पाओगे। चार टीबी में आपको जो स्पेस मिलेगा, मान लो वो आपको मिलेगा तीन टीबी और नाइन्टी एट जीबी। अब मान लो इसमें कुछ एक यहाँ पे एक या दो जीबी यहाँ पर ऐसे यूज़ के लिए रखी जाती है जिसमें कहा जाता है जैसे जिसको हम यूज़ कर सकते हैं एज अ वर्चुअल रैम या फिर वर्चुअल मेमोरी के तौर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, blank is a transfer of computer data from temporarily stored area to the computer permanent memory. तो उसे क्या कहा जाएगा? तो उसमें फ्लैश, बफर फ्लैश का, बफर फ्लैश का यहाँ पर यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, which is general term for all forms of solid state memory that do not need to have their memory contents periodically refreshed, उसे कहा जाता है नॉन वोलेटाइल मेमोरी। अब वोलेटाइल और नॉन वोलेटाइल का डिफरेंस भी आपको पता होना चाहिए। वोलेटाइल मतलब जिसको कि करंट जाने पर वो अपना पूरा डेटा खो देती है, बाकी नॉन वोलेटाइल अगर लाइट जाने पर भी अगर आप computer बंद कर लेते हो तो भी वो डेटा वहाँ पर सेव रहता है, उसे कहा जाता है नॉन वोलेटाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन के क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, blank is computer storage that only maintain its data while device is powered, उसे कहा जाता है वोलेटाइल, जो कि मैं अभी बात कर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, blank is a type of non volatile memory that erase data in units called blocks, तो उसका आंसर यहाँ पर आएगा फ्लैश मेमोरी। यहाँ देखिए क्वेश्चन पूछा गया था, blank is a type of non volatile memory that erase data in units. अब देखिए जो यूनिट्स में डेटा को इरेज करता है उसे कहा जाता है फ्लैश मेमोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, blank is feature of an operating system that allow a computer to compensate for shortage of physical memory by temporarily transferring page of data from RAM to disk storage, उसे कहा जाता है वर्चुअल मेमोरी, जिसकी हम यहाँ पर बात कर रहे थे। अब कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए ऑपरेटिंग सिस्टम से, जैसे कि माई computer कब से इंट्रोड्यूस हुआ। माई computer आया विंडो 95 जब आया, फिर माई computer आया। अब क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि स्टार्ट बटन किस ऑपरेटिंग सिस्टम में या फिर किस विंडो में बंद कर दिया गया था, तो विंडोज़ 8 में यहाँ पर स्टार्ट बटन बंद कर दिया गया था, लेकिन विंडो 8.1 में उसे वापस दे दिया गया था। इस प्रकार से बहुत से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम और विंडोज से, उसके लिए भी एक स्पेसिफिक आपकी यहाँ पर सेशन प्रोवाइड करवाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं। Blank is the processor of dividing the disk into tracks and sector, formatting उसे कहा जाता है। इसका आंसर आप सभी को पता ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, the primary device that a computer use to store information is, उसे कहा जाता है हार्ड ड्राइव। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, a removable magnetic disk that hold information is floppy disk. अब फ्लॉपी डिस्क के भी बहुत से टाइप थे। सबसे पहले थी 8 इंच की फ्लॉपी डिस्क, इसकी स्टोरेज कैपेसिटी थी सात सौ अड़सठ के बी। फिर आती है 5 इंच की, जिसकी स्टोरेज कैपेसिटी थी one point two one M B. फिर आई थी 3 इंच की स्टोरेज जो फ्लॉपी डिस्क थी उसकी जो स्टोरिंग कैपेसिटी थी one point four four M B. इसमें कई बार पूछ लिया जाता है, फ्लॉपी डिस्क की ये 3 टाइप होते हैं, यही मेजर हैं, इन्हीं से कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसमें भी सेक्टर और ट्रैक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is a type of RAM used specifically for video adapter और थ्री डी एस्केलेटर्स। तो इसमें यहाँ पर आंसर आएगा वी रैम, जिसे वीडियो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following is clock synchronized RAM that is used for video memory. तो इसमें जो मेमोरी यूज होती है वो होती है एस जी रैम। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? इसकी फुल फॉर्म होती है synchronous graphics random access memory. Next question की हम यहाँ बात करते हैं, blank is a copy of basic input output operating system routines from read only memory into a special area of RAM so that they can be accessed more quickly, उसे कहा जाता है शेडो रैम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which memory does not use capacitor in its memory cell. तो कैपेसिटर एस यूज नहीं करती, क्योंकि कैपेसिटर और ट्रांजिस्टर तो डी रैम यूज करता है, एस रैम तो फ्लिप फ्लॉप का यूज करती है। Information stored in RAM need to, जो रैम में रहती है उसे बार बार रिफ्रेश करने की पड़ती ज़रूरत पड़ती है, लेकिन रिफ्रेश किसे करने की ज़रूरत पड़ती है, वो होती है D RAM. Memory is made up of, तो मेमोरी जो मेड होती है वो होती है large, large number of cells. Next question की बात करेंगे, blank is ability of device to jump directly to requested data, उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है random access. Virtual memory is, तो वर्चुअल मेमोरी क्या होता है कि ये एक an eligible for extremely large main memory. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is example of optical disc. Optical disc इनमें से कौन सी है? तो इसमें से डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क क्या है, एक ऑप्टिकल डिस्क है। ऑप्टिकल का मतलब जिसको अगर आप डेटा इंसर्ट करना चाहते हो उसमें लेजर के थ्रू यहाँ पर आपका डेटा रीड किया जाता है, उसे ऑप्टिकल डिस्क कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, cache and main memory will not be able to hold their content when the power is off, they are, वो क्या होते हैं, वो एक वॉलेटाइल फीचर से रिलेटेड होते हैं। The hardware in which data may be stored for computer system is called, उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है memory. Which of the following memory is capable of operating of electronic speed, तो उसे कहा जाता है सेमीकंडक्टर मेमोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, memories in any in which any location can be reached in a fixed amount of time after specifying its address is called, उसे कहा जाता है random access memory. Which of the following is user programmed semiconductor memory, तो उसे कहा जाता है E P ROM, electrically programmable read only memory. माफ कीजिएगा, इरेजेबल, यहाँ पर आएगा erasable programmable read only memory. अगर डबल ई पी रोम होता तो उसकी ये फुल फॉर्म होती जो मैं आपको पहले बता चुका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। Blank is a type of non volatile memory composed of thin layer of material that can be easily magnetized it only one direction, उसे कहा जाता है bubble memory. The magnetic storage chips used to provide non-volatile direct access storage of data and that have no moving part are known as, उसे कहा जाएगा magnetic bubble memory. Next question की बात करेंगे। Blank is a very high speed memory placed between RAM and CPU. अब रैम एंड सीपीयू के बीच में कौन सी मेमोरी होती है? वो कैशे मेमोरी होती है। अगर पूछ लिया जाए कि सीपीयू में कौन सी मेमोरी होती है तो रजिस्टर मेमोरी होती है। अब यहाँ पर पूछी गई है full form E D O D RAM की फुल फॉर्म क्या होती है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है extended data output dynamic RAM. एक बार फिर से रिवाइज कर ले, इसकी फुल फॉर्म होगी extended data output dynamic RAM. Next question के हम यहाँ पर बात करते हैं, a byte is collection of 8 bits, ये आपको पता होगा। Which of the following term is the most closely related to main memory? Main memory में कौन सी रहती है? नॉन, तो ये होती है टेम्पररी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अंडर वर्चुअल स्टोरेज, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा, only active page of a program is primary memory. Next question की यहाँ पर अब हम बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है comparing with semi secondary storage primary storage is, तो प्राइमरी स्टोरेज क्या रहती है? फास्ट रहती है और उसे ज़्यादा एक्सपेंसिव रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, technique of placing software program in ROM semiconductor chip is called, उसे फर्मवेयर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, the blank can be programmed one time either the manufacturer और the computer user, once programmed it can't be modified, उसे कहा जाता है ROM. Technique to implement virtual memory where memory is divided into unit of fixed size of memory is called, उसे कहा जाता है paging. Storage device where time to retrieve stored information is independent of address where it is stored is called, उसे कहा जाता है random access memory. Next question की बात करेंगे, a memory in CPU that hold program instruction, input data, intermediates result and output information produced during processing is called, उसे प्राइमरी मेमोरी कहा जाता है। अब देखिए इनमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने वाली चीज़ें हैं नहीं, तो इन्हें हम डायरेक्ट यहाँ पर सॉल्व करेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ेंगे। Technique of using disk space to make program believe that the system contain more random access memory than is actual available is called, उसे वर्चुअल मेमोरी कहा जाता है। CPU perform read write operation at any point of any point in time in, तो उसे कहा जाता है ईपी रोम। अब लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, स्टोरेज डिवाइस और medium where the access time is dependent upon the location of the data is called, उसे कहा जाता है serial access तो ये कुछ एक आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अब देखिए जो ये pdf है ये मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। इसमें लगभग आज हमने 200 के करीब एमसीक्यूज हम यहाँ पर पूरे कर चुके हैं। तो बाकी जो 300 एमसीक्यूज है वो आप यहाँ पर खुद भी पढ़ सकते हो, क्योंकि इसमें जो चीज़ें एक्सप्लेन करने वाली तो एक्सप्लेन यहाँ पर करके दी गई है। बाकी जो भी क्वेश्चन है ये पूरा नॉर्मल एमसीक्यूज हैं, वो ज़्यादा टफ नहीं है। तो ये पूरी एमसीक्यूज़ की जो pdf है वो मैं Telegram group पर अपलोड कर दूंगा। Telegram group का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दिया है, तो आप वहाँ पर ज़रूर जाएँ और इसे आपने डाउनलोड कर लेना है। बाकी कोई भी अपडेट आएगा हिमाचल प्रदेश में जॉब से रिलेटेड वो आपको दे दिया जाएगा, तो चैनल से आपने जुड़े रहना है।